क्या डिस्काउंटिंग देना एक अच्छी स्ट्रैटेजी है कि कभी तक आप आपके restaurant में खाना डिस्काउंट दे सकें? क्या डिस्काउंटिंग दे के आप प्रॉफिट्स कर सकते हैं? ये बहुत सारे सवाल मुझे मेरे स्टूडेंट्स पूछते हैं और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि how to use discounting in your food business. आप restaurant business में डिस्काउंट कैसे यूज़ करें जिससे आपका लॉस मिनिमम हो और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। ये डिस्काउंटिंग का जो डिस्काउंट के जो ऑफर्स चलाते हैं, इसके बारे में इतने आ, लोगों को नॉलेज का प्रॉब्लम है कि उनको पता ही नहीं चलता कि डिस्काउंट किस चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो आज हम लोग स्पेसिफिकली बात करेंगे कि how to use discounting in food business, कैसे आप डिस्काउंटिंग को एक वेपन बना सकेंगे जिससे आप आपका Food Business जितना हो सके उतना प्रॉफिट में चलाए। मेरा नाम GOPAL KAMATH है, मैं एक restaurant ओनर हूँ, होटेलियर हूँ और फाउंडर हूँ गेट योर restaurant का, ये ये चैनल का, जहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हैं अलग अलग चीज़ों पे ताकि आपका खुद का Food Business, कोई भी टाइप का Food Business होने दीजिए, क्लाउड किचन होने दीजिए, नॉर्मल restaurant होने दीजिए, कैफ़े होने दीजिए, या फिर नॉर्मल चाइनीज़ का गाड़ी होने दीजिए, कुछ भी होने दीजिए, बट वो प्रॉफिट में कैसे चलाए, होम किचन होने दीजिए, वो सब प्रॉफिट में कैसे चलाए, वो सब हम लोग डिस्कस करते हैं। अगर आप पहली बार जुड़ रहे हैं हमारे चैनल के साथ तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए, शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स के साथ, फैमिलीज़ के साथ जिन्हें भी Food Business में इंटरेस्ट है, ताकि उन्हें राइट इन्फॉर्मेशन मिले उनके उनका Food Business चालू करने के लिए। सो, सबसे फर्स्ट और फॉरमोस्ट चीज़ होती है वो है how to use discounting in the food business. सबसे फर्स्ट और फॉरमोस्ट चीज़ होती है कि पर्पस ऑफ डिस्काउंटिंग, क्या पर्पस है आपका डिस्काउंट का, ये आपको पहले जान लेना बहुत ज़रूरी है। बहुत बार क्या होता है कि लोग, अभी मैंने हाल ही में आज मॉर्निंग में ही मैं वॉक पे गया था तो मैंने एक टंगा हुआ बैनर देखा था जहाँ पे लिखा था एक इडली वड़ा सांबार का प्लेट फोटो था प्लेट का और टेन रुपीज़ ओनली लिखा था। तो मैं वो ऑफ़र देख के फर्स्ट ऑफ ऑल तो कोई भी वो दस रुपये का ऑफ़र देख के जिसे भूख लगी है वो बोलेगा अरे दस रुपये में क्या मिलता है, चलो जाके खा लेते हैं। बट उससे होटेलियर का क्या फ़ायदा है, उससे रेस्टोरेंटर का क्या फ़ायदा है, ये आपको सोचना बहुत ज़रूरी है। तो बहुत डिस्काउंट का पर्पस हमेशा सिर्फ और सिर्फ आपका, आपके restaurant का एग्जिस्टेंस कस्टमर के सामने, कस्टमर को मालूम पड़े उतना ही होना चाहिए। उसका मतलब ये है कि मान लीजिए कोई नया restaurant खोल रहा है, नया क्लाउड किचन खोल रहा है, नया होम किचन खोल रहा है, नया कैफ़े खोल रहा है, तो इनिशियल लोगों को सिर्फ मालूम पड़ने के लिए कि आपका restaurant या नया कैफ़े खुला है, आप वो आपने वो डिस्काउंटिंग का ऑफर चलाना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने दस रुपये में इडली वड़ा सांभर बेच ही रहे, क्योंकि अगर पर प्लेट मार्जिन कम होगा, दस रुपये में कुछ भी मार्जिन नहीं मिलता है, पर प्लेट अगर मार्जिन कम होगा और उसको आप दिन में 200 या 300 या 500 प्लेट भी करेंगे तो भी आपका मार्जिन उतना ही रहने वाला है। तो उसमें आपका मेहनत बढ़ेगा, फ्रस्ट्रेशन आएगा और आपको लगेगा कि Food Business में इनकम नहीं है। तो कभी भी ध्यान में रखिए कि डिस्काउंटिंग को हमेशा पर्पस के साथ जोड़िए, किस चीज़ के लिए आपको डिस्काउंट लेना चाहिए। अभी मैंने जब भी मेरा खुद का गोविंद आश्रम, कामत गोविंद आश्रम restaurant खोला था, तभी मैंने सिक्सटी नाइन रुपीज़ का ऑफर चलाया था। सिक्सटी नाइन रुपीज़ में कोई भी आइटम चलाइए, लेकिन मैंने उस डिस्काउंटिंग के ऑफर को डिस्काउंटिंग के ऑफर को जो है वो टाइम के साथ बांधा था। सेवन डेज के लिए ऑफर है तो वो सात दिन में ही ये ऑफर चलेगी और एक आदमी एक ही आइटम ले सकता है। तो आपने भी दिमाग में रखना है, ऐसा नहीं कि एक आदमी दस दस आइटम लेके जा रहा है, बीस बीस आइटम लेके जा रहा है, तो फिर आप लॉस में जाएंगे और आपको, आप उसको कवर नहीं कर पाएंगे। लिमिट डालना बहुत ज़रूरी है और अलग-अलग टाइप ऑफ डिस्काउंट आप अलग-अलग तरीके से डिस्काउंटिंग कर सकते हैं। फर्स्टली आप कोई भी एक आइटम के ऊपर एक फिक्स अमाउंट रख सकते हैं। दूसरा, आप कॉम्बो बना सकते हैं जिसमें आप अलग-अलग टाइप के आइटम्स देंगे और उसका कुछ एक रीजनेबल ऑफर रख दिया ताकि लोग आपका कॉम्बो टेस्ट करें और उनको आइडिया है कि कैसे टाइप का restaurant आ रहा है। तीसरी बात तो एक परसेंटेज डिस्काउंट रख सकते हैं, ten percent, five percent, twenty percent. But हमेशा याद रखिए कि टाइम जो है वो टाइम लिमिट डालना बहुत ज़रूरी है। अगर आज मैंने देखा था कि देखा हुआ जो बैनर था उसमें दस रुपये की जगह दस रुपये में टाइम लिमिट होता, only available for three days, four days, तो मैं समझता कि ये होटेलियर जो है, ये रेस्टोरेंट जो है, ये कोई पर्पस के लिए कर रहा है। सवाल सिर्फ ये नहीं है कि लोग, गरीब लोग, आई मीन गरीब लोगों का पेट भरना कोई बुरी बात नहीं है, बट अनलेस आप कोई धर्मशाला हो या फिर कोई चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन हो, अगर आपका Profitable Business है तो सबसे पहले आपको टाइम लिमिट देना बहुत ज़रूरी है। और बल्क डिस्ट्रीब्यूशन को, जैसे कि मैंने कहा कि रिस्ट्रिक्ट करना बहुत ज़रूरी है। एक आदमी को लिमिटेड आइटम रखिए, एक, एक आइटम, दो आइटम, उसके बाद फिर आपको रेगुलर चार्जेस लगेंगे, तो उससे कोई कस्टमर नाराज़ नहीं होने वाला है, क्योंकि आप restaurant ओनर है, आप बिजनेस ओनर है, रूल जो है वो आप डिसाइड करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद है ऑलवेज गार्ड योर प्रॉफिट्स। मैंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात सुनी थी जब भी हम लोग बैंक्स में जाते हैं बैंक मैनेजर के साथ में, बैंक मैनेजर हमेशा कहता है कि interest is the bread and butter of a bank. कोई भी बैंक का जो ब्याज दर होता है, वो ब्याज जो लेता है वो उसका ब्रेड एंड बटर होता है। वैसे ही हमारे restaurant business में profit is the bread and butter of your food restaurant business. Profit पे फोकस होना बहुत जरूरी है। ठीक है, आप डिस्काउंटिंग दो तीन दिनों के लिए, चार दिनों के लिए, पांच दिनों के लिए चलाइए, बट उसका जो कॉस्ट है, वो जो आपको लॉस होता है या फिर जो खर्चा आपके जेब से जाता है वो आपका मार्केटिंग कॉस्ट कहलाएगा, क्योंकि वो कॉस्ट में आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास आपके होटल का नाम लेके जाएंगे और उनको पता चलेगा कि ये ऐसे टाइप का होटल है। तो ऑलवेज फोकस ऑन प्रॉफिट्स। हाँ, उसके बाद आपके मेन्यू में जब भी आप डिस्काउंटिंग करते हैं तो आपके मेन्यू में एक प्राइस लैडर होना बहुत जरूरी है। लैडर का मतलब सीढ़ी, नीचे से ऊपर तक एक प्राइस लैडर होना बहुत जरूरी है। इसका मतलब ये है कि एंट्री में आप बेसिक एक आइटम जो रखिए जो बेसिक रीजनेबल होना चाहिए। जैसे कि कोई restaurants में थाली होता है, कोई restaurants में एक आध दो आइटम होता है जो काफ़ी रीजनेबल होता है, नॉट सस्ता नहीं बोलूंगा मैं, रीजनेबल होता है, ताकि वो मासिस के लिए जिनके पास बजट नहीं है वो लोग खा सके। इसका मतलब ये नहीं है कि आपके पास ज़्यादा कॉस्ट वाला आइटम ना हो। आप कॉम्बोज लॉन्च कर सकते हैं, प्लेटर्स लॉन्च कर सकते हैं, स्पेशल आइटम लॉन्च कर सकते हैं, डिलक्स आइटम लॉन्च कर सकते हैं, you know आप जंबो आइटम लॉन्च कर सकते हैं, स्पेशल थालीज लॉन्च कर सकते हैं। वो जो हाई कॉस्ट के आइटम, ऐसा मत सोचिए कि मेरे पास कौन हाई कॉस्ट खाने वाला आएगा। हमेशा याद रखिए हंड्रेड में से सौ टकों में से बीस टके लोग जो होते हैं वो लोगों के पास पैसा होता है और उनको खर्चा करना होता है। और हमारे restaurant ओनर का सबसे बड़ा गलती ये होता है कि हम लोग उनको अपॉर्चुनिटी नहीं देते खर्चा करने के लिए, हम लोग उनको चांस ही नहीं देते खर्चा करने के लिए। हम लोग सस्ते में बेच रहे हैं, हम लोगों को लगता है कि पूरी दुनिया जो है वो सस्ता ही खाना खा रही है। ऐसा नहीं है। जिसके पास, जिसका सैलरी, किसी का सैलरी लाख रुपया है और किसी का सैलरी पच्चीस हज़ार रुपया है, तो जो लाख रुपए वाला सैलरी है वो उसके, उसका खर्चा करने का कैपेसिटी ज़्यादा है। तो वैसे आइटम आपके मेनू में होने बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आपका प्राइस लैडर होना बहुत ज़रूरी है। छोटे से शुरू कीजिए, लेकिन बड़ा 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 करके कॉम्बो या फिर प्लेटर या फिर जम्बो ऐसा आइटम बना, कॉम्बोज बना के बड़े आइटम्स लॉन्च करके, या डिलक्स आइटम अमूल बटर में, या फिर स्पेशल बाजी समथिंग आप यूज़ करके आपको हाई रेट में भी मेनू आप में डालना चाहिए। और वो मेनू में जब भी आपके बीस टका जो कस्टमर है मेजोरिटी का, वो खाना खाना चालू करेगा तो उसमें मार्जिन ज़्यादा होगा और वो मार्जिन से आपका प्रॉफिट मार्जिन जो है वो, ये जो लो कॉस्ट आइटम से मार्जिन जो घट रहा है वो मार्जिन आपका लेवल होगा और आपको बहुत सारा पैसा छूटने लगेगा। ओके, उसके बाद हमेशा ये फाइनल पॉइंट है, डेटा आपका जो है, जब भी आप तीन दिन, चार दिन, सात दिन, दस दिन, ग्यारह दिन ऑफर जब भी चला रहे हैं, तभी आप जब भी कस्टमर को डिस्काउंट दे रहे हैं तो उसके साथ में आप उनका डेटा लेना बहुत ज़रूरी, उनका नाम, व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी या लेना ज़रूरी है। सेकेंडली उनको बोलना ज़रूरी है, सर आप हमें आप आपका रिव्यू हमारे फेसबुक पेज पे, हमारे इंस्टाग्राम पे शेयर कीजिए, जोमेटो रिव्यू दीजिए, स्विगी रिव्यू दीजिए। सो क्योंकि आप जो डिस्काउंट दे रहे हैं उससे आप कस्टमर को एक फैसिलिटी दे रहे हैं, तो उन, उन्होंने भी एक रेसिप्रोकल आपको देना ज़रूरी है और वो इजीली देंगे। मान लीजिए आपने अगर फॉर एग्जांपल दस रुपये में मैं इडली वड़ा खाने गया किसी का, उसने बोला कि सर एक आप मुझे रिव्यू दे दो, मैं हंस के रिव्यू दूंगा, मेरा क्या जाता है रिव्यू देने में, मैंने तो वो जो restaurant का फैसिलिटी उठाया है तो मैं हमेशा वो ऐसा करूंगा। तो आप, लेकिन लोग बहुत बार होटल ओनर्स मांगने में हिचकिचाते हैं या फिर उनका ध्यान ही नहीं होता है। तो डेटा जब भी आप कैप्चर करेंगे, उनका नाम, नंबर, ईमेल आईडी, आगे जाके फिर आप उनको रेगुलर जब भी आपका मेनू चालू होगा, जब भी डिस्काउंट खत्म हो जाएगा, तभी आप उनको बार बार डिटेल्स भेज के उनको याद, आपके ऑफर्स भेज के नए आइटम का लॉन्चेस, सीजनल ऑफर्स या अलग-अलग तरह के जो वीडियोस वगैरह आप यूजुअल यूजुअली मार्केटिंग के लिए बनाते हैं, वो सब चीज़ें भेजने के लिए आपको ये डेटा काफ़ी काम में आएगा। देखिए, हमेशा एक चीज़ ध्यान में रखिए, कोई भी कस्टमर, आपने restaurant खोला है, आपका खाना अच्छा है, सब बराबर है, बट कोई भी कस्टमर के पास बहुत सारे ऑप्शंस है कोई भी जगह में जाने के लिए। और सेकेंडली, कस्टमर के दिमाग में सिर्फ यही आइडिया नहीं है कि आपका restaurant खुला है और मुझे आके खाना खाना है, वो भूल जाता है। नेक्स्ट डे उसके, उसका लाइफ स्टार्ट हो जाता है, उसको उसका ईएमआई भरना है, उसको उसका सैलरी जॉब पे जाना है, उसके बॉस को आंसर करना है, उसकी वाइफ को, वाइफ के साथ टाइम बिताना है, उसके बच्चों का सैलरी फीस भरना है, उनका स्टडीज है, बहुत लाइफ टेक्स ओवर, लाइफ चली जाती है। तो हमेशा ध्यान रखिए कि आपने आपके डेटा को, जो कस्टमर डेटा है उसको हमेशा बढ़ाते रहना है। जितना आप डेटा बढ़ाएंगे और जितना उनको रीमार्केटिंग करेंगे उतना आपको ज़्यादा बिजनेस होगा। अभी तक अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो ये शेयर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो ज़रूर ये चैनल सब्सक्राइब कीजिए, पेज को लाइक कीजिए और आपके फ्रेंड्स को वगैरह बताइए। मेरा नाम GOPAL KAMATH है और अगर आपको डीपली स्टडी करना है एक restaurant चालू करने में या फिर कोई Food Business चालू करने में, तो फिर मेरा कोचिंग प्रोग्राम ज्वाइन कीजिए। मैं एक कोचिंग प्रोग्राम रन करता हूँ जहाँ पे मैं आप ऐसे जैसे फेस टू फेस आया हूँ वैसा जूम कॉल में लाइव फेस टू फेस लोगों के साथ बात करता हूँ। और मैंने एक वीडियो कोर्स रिकॉर्ड किया हुआ है जिसमें स्टेप बाय स्टेप बताया गया है कि कैसे आप खुद का कोई भी तरह का restaurant business है, कोई भी तरह का Food Business है, वो कैसे आप चालू कर सकते हैं। ये कोर्स के बारे में जानिए, GOPAL KAMATH dot in पे जाके यहाँ पे आपको पूरे डिटेल्स दिए हुए हैं मेरे कोचिंग प्रोग्राम के, वीडियो कोर्स के साथ में। वीडियो कोर्स तो आपको सब जगह मिलेंगे, बहुत जगह पे मिलेंगे, लेकिन उसके साथ में लाइव कोचिंग होना बहुत ज़रूरी है। और वो मैं हर वीक ट्यूसडे को शाम को छः बजे लाइव आके मेरे मेंबर्स के साथ में एवरी वीक, by the way for life time, आप, आप जब तक जिंदा है तब तक एवरी वीक आपके, आप और मैं जब तक जिंदा है <laughs> तब तक एवरी वीक आपके साथ आके मैं आपके क्वेश्चन एंड आंसर्स को आंसर करूंगा। और इस तरह से आप ऑलवेज कभी भी ध्यान में रखिएगा, कोई भी चीज़ आप किसी को भी फॉलो करें तो उन्हें ही फॉलो करें जिन्होंने ऑलरेडी वो चीज़ की हुई है। जैसे कि मेरे खुद के दो तीन restaurants हैं, मेरा रिसोर्ट है, तो मैं खुद ये चीज़ कर रहा हूँ, उसको ही फॉलो कीजिए। आज की तारीख में आ, बहुत सारे गुरुज आ गए जिन्होंने ज़िंदगी में कभी कुछ किया नहीं है, होटल खोला नहीं, restaurant खोला नहीं, बट फिर भी वो सिखा रहे। तो ऐसे लोगों को फॉलो मत कीजिएगा जिन्होंने ऑलरेडी restaurant चलाए हैं और जिन्होंने सक्सेसफुल किए हैं, उनको ही फॉलो कीजिएगा ताकि आपको भी सक्सेस मिल सके। तो W W W dot GOPAL KAMATH dot in पे जाइए और ये वीडियो और कोचिंग प्रोग्राम ज्वाइन कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स फैमिलीज़ के साथ में, और देखते रहिए ये मेरा चैनल जहाँ पे मैं आपको अलग-अलग चीज़ें, नई-नई चीज़ें सिखाऊंगा जो, जो मैं खुद सीख रहा हूँ। ऐसा नहीं कि मैं बहुत बड़ा खुद को गुरु वगैरह नहीं समझता, मैं खुद जो restaurant business में आ, सीखता हूँ, जो खुद मैं restaurant business में एक्सपीरियंस करता हूँ, मेरा ऐसा मानना है कि नॉलेज कभी भी खुद के पास नहीं रखना चाहिए, वो कभी भी लोगों के पास शेयर करना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मालूम पड़े कि कैसे बराबर restaurant business चालू करते हैं और वो चलाते हैं, ताकि वो खुद ज़्यादा प्रॉफिट कमा सके और खुद के लाइफस्टाइल को अपग्रेड करके अपने फैमिली को और खुद के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सके। आई होप आपको ये वीडियो लाइक किया हो। अभी मिलते हैं अगले वीडियो में। W W W dot GOPAL KAMATH dot in ज़रूर चेक कीजिए और अगर आपको पसंद आए मेरा कोचिंग प्रोग्राम ज़रूर ज्वाइन कीजिए। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.